नमस्कार। क्या आप जानते हैं कि इन दिनों लोग solar की तरफ क्यों जा रहे हैं? क्योंकि solar पावर फ्री में मिलने वाली अनलिमिटेड ऊर्जा का सोर्स है। इस फ्री और अनलिमिटेड एनर्जी सोर्स को यूज करके आप अपने घर में लगे इलेक्ट्रिकल उपकरण चला सकते हैं और साथ ही साथ battery चार्ज करके इसे रात के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं। आइए और डिटेल में solar के बारे में जानते हैं। solar system मुख्य रूप में दो तरह के होते हैं, एक ऑफ ग्रिड, दो on grid. On grid inverter बिना battery से चलने वाला inverter सिस्टम होते हैं, जो solar से ऊर्जा लेकर सीधा बिजली विभाग को एक्सपोर्ट करके बिजली बिल कम करते हैं। क्योंकि इसमें battery नहीं होती है, इसलिए ये बिजली जाने के बाद कोई बैकअप नहीं देता। इसलिए हम इस डेमो वीडियो में ज्यादा इस्तेमाल होने वाले off grid solar system की बात करेंगे। आइए जानते हैं off grid solar system में तीन मेन सेगमेंट के बारे में। एक, solar पैनल। solar पैनल या solar प्लेट अक्सर आप लोगों ने छतों पर लगी देखी होगी। ये सूर्य से आ रही लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करता है। दो, solar पीसीयू। solar पैनल से कन्वर्ट हुई इलेक्ट्रिसिटी से घर के इलेक्ट्रिकल उपकरण चलाने के लिए solar पीसीयू काम आता है। तीन, battery. सूरज तो सिर्फ दिन के समय ही रहता है, रात में इलेक्ट्रिकल लोड चलाने के लिए हमें सूरज की पावर स्टोर करनी पड़ेगी, जो कि battery में solar पीसीयू के जरिए ही की जा सकती है। Off grid solar system में जब सिस्टम पर solar पैनल नहीं जुड़ा होगा, तब सिस्टम नॉर्मल inverter की तरह काम करेगा। जैसे कि नॉर्मल inverter में मेंस जाने पर battery से बैकअप मिलता है, वैसे ही इसमें भी मेंस न होने पर बैकअप तो मिल जाएगा, लेकिन बिजली बिल नहीं बचेगा। solar पैनल जुड़ने पर solar बिजली और मेंस बिजली का इस्तेमाल कैसे कैसे होगा, आइए अब इसको समझते हैं। solar off grid system में solar बिजली को दो तरह से ही इस्तेमाल किया जाता है। एक तो उसमें लगी battery को चार्ज करने में और दूसरा घर के उपकरण चलाने में। पहले हम battery चार्जिंग को समझते हैं। बिजली हो या ना हो, battery को चार्ज करने में यूटीएल solar पीसीयू हमेशा देखता है कि battery को चार्ज करने के लिए solar एनर्जी का ही ज्यादा इस्तेमाल हो। जब बिजली नहीं है तो घर के अप्लायंसेज को solar पर चलने के साथ-साथ यदि solar एनर्जी बचती है उससे battery को चार्ज करता है, और जब बिजली है तब भी जितना solar अवेलेबल है उतने से ही battery चार्ज होती है, और चार्जिंग पूरी करने के लिए यदि और जरूरत है तो बिजली इस्तेमाल होती है। solar बिजली का बड़ा खर्च घर के अप्लायंसेज चलाने में ही होता है, क्योंकि एक समय में solar off grid system या तो बिजली पे घर के अप्लायंस से चलाता है या फिर solar पे। इसलिए ये दुविधा बनी रहती है कि बिजली जाने के बाद कितना battery बैकअप बचा के रखा जाए, ताकि बिजली जाने पर यदि solar कम अवेलेबल हो या ना अवेलेबल हो तो भी घर के अप्लायंसेज पूरा समय चल जाए। इसलिए यूटीएल solar पीसीयू में तीन मोड दिए गए हैं, जैसे भी आपकी जरूरत हो आप वैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। साल के कुछ दिनों में जब पावर कट बिल्कुल ना हो तब आप UTL solar PCU को PCU mode में ही चलाएं। PCU mode में बिजली की सेविंग्स का ज्यादा ध्यान रखा जाता है। इस मोड में first priority solar power, second priority battery power और थर्ड प्रायोरिटी ग्रिड को दिया जाता है। मतलब मेंस हो या ना हो, घर के अप्लायंसेज solar बिजली पर ही चलेंगे। शाम होने पर जब solar बिजली कम हो तो अप्लायंसेज तब भी solar द्वारा battery में स्टोर solar बिजली से ही चलेंगे और कभी battery भी खत्म हो जाए तब होम अप्लायंसेज मेन से चलेंगे, मतलब बिजली बिल जीरो। साल के कुछ दिनों में जब पावर कट लग रहा हो तब आप UTL solar PCU को हाइब्रिड मोड में चलाएं। इस मोड में UTL solar PCU ये ध्यान रखता है कि आपको बिजली ज्यादा से ज्यादा मिले। मतलब जब मेंस बिजली है तब घर के अप्लायंसेज मेंस पे ही चलेंगे और solar से battery चार्ज होती रहेगी। जब मेंस नहीं है तब जितनी देर हो सके घर के अप्लायंसेज solar से ही चलेंगे और solar अवेलेबल ना होने पर battery बैकअप से चलेंगे। इस प्रकार घर में रोशनी 24 घंटे रहेगी। और साल के कुछ और दिनों में जब कुछ भी साफ-साफ पता ना हो कि बिजली के कट कितने लगने वाले हैं, उन दिनों में आप UTL solar PCU को स्मार्ट मोड में चलाएं। UTL solar PCU अपने आप देखेगा कि घर के अप्लायंसेज कब solar पे चलेंगे और कब मेंस बिजली पे चलेंगे। इस तरह से UTL solar PCU से आप 24 घंटे बिजली और कम बिजली बिल दोनों पा सकते हैं।